हेलो दोस्तों, हम में से कई सारे स्टूडेंट अपने कॉलेज स्टडीज के साथ जॉब करना चाहते हैं ताकि वो फाइनेंशियली स्ट्रांग रहे और फ्यूचर में आने वाली परेशानियों से लड़ सके। और दोस्तों, हम में से कई सारे स्टूडेंट्स के कॉलेज का टाइमिंग सुबह सात बजे से लेके दोपहर के बारह बजे तक का होता है। फिर दोस्तों दोपहर के बारह बजे से रात तक वो फ्री ही होते हैं, तो उस समय वो कोई part time job करना चाहते हैं। तो दोस्तों आज के स्पेशल वीडियो में मैं आप सबको तीन सबसे ज्यादा पॉपुलर और विदाउट स्किल वाले jobs बताऊंगा जिनको कोई भी पर्सन कर सकता है, बस आपकी एज 18 प्लस होनी चाहिए। और दोस्तों ये सारे काम इतने ज्यादा आसान है जिनको करने के लिए कोई skills रिक्वायर्ड नहीं है, कोई भी स्टूडेंट इन jobs को कर सकता है। और इन jobs को करके आपको पर मंथ बारह हजार से पंद्रह हजार रुपए की सैलरी मिल जाएगी। तो चलो दोस्तों जान लेते हैं कि वो कौन से पार्ट टाइम या फिर full time jobs है। तो दोस्तों फर्स्ट नंबर पर है जोमेटो डिलीवरी बॉय। दोस्तों जोमेटो की सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपके पास कोई व्हीकल नहीं है, अगर आपके पास कोई भी लाइसेंस नहीं है और दोस्तों आपको स्कूटी या फिर बाइक चलानी भी नहीं आती, तो भी दोस्तों आप जोमेटो के अंदर जॉब कर सकते हो। वो जॉब आप साइकिल के द्वारा कर सकते हो। अगर दोस्तों आपके पास कोई भी बाइक या फिर स्कूटी है और दोस्तों आपके पास लाइसेंस है और दोस्तों आपको बाइक और स्कूटी चलानी आती है, तो दोस्तों आप अपने मन चाहे समय पर जोमेटो के एप्लीकेशन में लॉगिन करके जोमेटो का डिलीवरी बॉय बनकर पैसे कमा सकते हो। ये करने के लिए बस आपके पास अपना एक ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और आपको गाड़ी चलाना आना चाहिए। जोमेटो के एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन करके आप अपने मन चाहे समय पर जॉब कर सकते हो। आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ डिलीवरी करनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई कस्टमर ऑर्डर देता है तो दोस्तों आपको बस रेस्टोरेंट में जाकर उसका जो भी पार्सल है उसको पिकअप करना है और उसके घर पर जाकर ड्रॉप करना है। और दोस्तों ये काम करने के आपको पर डिलीवरी चालीस से पचास रुपए दिए जाते हैं। और दोस्तों जोमेटो के अंदर सबसे ज्यादा डिलीवरी शाम के वक्त आती है, तो दोस्तों आप इस जॉब को अगर शाम के समय करते हो, जैसे पांच बजे से दस बजे तक भी आप अगर ये जॉब करते हो, तो भी दोस्तों आपकी एक दिन की कमाई मिनिमम पांच सौ से छह सौ रुपए हो जाएगी। अगर दोस्तों आपको साइकिल भी चलानी आती है तो भी दोस्तों आप कोई भी साइकिल रेंट पर लेकर या फिर अपने किसी भी दोस्त की साइकिल कुछ समय के लिए ले सकते हो। और दोस्तों इस साइकिल के जरिए डिलीवरी करके दिन के तीन सौ से चार सौ रुपए भी अगर आपने कमा लिए तो भी दोस्तों आप महीने के नौ हजार से लेके दस हजार रुपए तक की कमाई कर सकते हो। और दोस्तों जोमेटो का ये जो ऑप्शन है वो दोस्तों कई सारे स्टूडेंट्स को हेल्पफुल लगता है। हम में से कई सारे स्टूडेंट ये जॉब करते भी होंगे और दोस्तों मेरे इलाके में कई सारे स्टूडेंट्स ये जॉब करते भी है और उनके दोस्त भी इन jobs को आजकल करना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि जोमेटो के अंदर आप अपने मर्जी के हिसाब से एप्लीकेशन में लॉगिन करके जॉब कर सकते हो। और दोस्तों पेमेंट सिस्टम इनका वीकली होता है, मतलब हर गुरुवार को जोमेटो एप्लीकेशन आपको पेमेंट अपने बैंक में ट्रांसफर करता है। तो दोस्तों अगर आपने वीक में तीन से चार हजार रुपए की भी कमाई कर ली तो भी दोस्तों जोमेटो आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर देगा, जिससे आप अपने कॉलेज की स्टडीज के साथ साथ ये part time job कर सकते हो।
सेकेंड जॉब है दोस्तों रिटेल स्टोर जॉब। दोस्तों आजकल DMart, Reliance, Vijay sales, Big Bazaar, Pantaloons etcetera जैसे कई सारे बड़े बड़े स्टोर्स ओपन हो रहे हैं। अगर दोस्तों आपके नियर बाय कोई भी मॉल होगा तो दोस्तों उस मॉल के अंदर बहुत सारे शॉप्स होंगे। तो दोस्तों उन शॉप्स के अंदर रेगुलर बेसिस पर वैकेंसीज निकल के आ जाती हैं और दोस्तों कोई भी college going student इन jobs को हासिल कर सकता है। रिटेल स्टोर्स के अंदर आपको मेनली प्रमोटर का जॉब दिया जाता है, जिसके अंदर दोस्तों आपको अपने कैटेगरी संभालनी होती है, अपने प्रोडक्ट्स को फेसिंग देनी होती है, स्टॉक रिफिल करना होता है। अगर कोई कस्टमर किसी प्रोडक्ट के बारे में कोई इंफॉर्मेशन मांग रहा है तो दोस्तों उस कस्टमर को उस प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन देनी होती है। और दोस्तों कई सारे काम आपको रिटेल स्टोर्स के अंदर करने होते हैं। और दोस्तों रिटेल स्टोर के अंदर अगर आपके पास एक साल का भी एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों आपको फ्यूचर में कैशियर की जॉब दी जाती है। कैशियर के जॉब पर आपको पंद्रह से बीस हजार रुपए की सैलरी दी जाती है, क्योंकि कैशियर की पोस्ट काफी ज्यादा रिस्पॉन्सिबल वाली पोस्ट होती है, जहां पर दोस्तों आपको अपनी सैलरी के साथ साथ नई नई चीजें सीखने के लिए मिलती है और दोस्तों आप अपने स्टडीज के साथ ये काम भी कंटिन्यू कर सकते हो। और दोस्तों रिटेल स्टोर्स के अंदर काम करने का एक बेनिफिट बहुत ही अच्छा है कि आपके अंदर कम्युनिकेशन skills आ जाती है, आपको कस्टमर्स के साथ कैसे बातचीत करना है उसके बारे में पता चलता है, आपके अंदर स्टेज फियर आता है, आपको कई सारे प्रोडक्ट्स की नॉलेज मिलती है। और दोस्तों आपके स्टोर्स के अंदर भी एवरीडे मॉर्निंग में कोई भी मीटिंग होगी तो दोस्तों उसके अंदर भी आपको कई सारी नई नई चीजें सीखने के लिए मिलेगी। मतलब दोस्तों स्टडीज के साथ साथ अगर आप रिटेल स्टोर ज्वाइन करते हो तो दोस्तों वहां पर आपको सैलरी तो मिलेगी, साथ ही साथ दोस्तों आपको पीएफ भी मिलेगा जो आप एवरी सिक्स मंथ के बाद क्लेम भी कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपको रिटेल स्टोर के अंदर जॉब हासिल करनी है तो दोस्तों आप मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम पर मैसेज करो। मेरे पास रिटेल स्टोर्स के अंदर कई सारे ऐसे कॉन्टेक्ट्स है जिनके जरिए आपको तुरंत ही जॉब मिल जाएगी। और दोस्तों रिटेल स्टोर्स के अंदर आपको पर मंथ तेरह हजार रुपए से लेके पंद्रह हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। और दोस्तों रिटेल स्टोर्स के अंदर एवरी ईयर प्रमोशन होता रहता है तो दोस्तों आपकी सैलरी एवरी ईयर बढ़ती जाएगी, जिसके जरिए आपकी फाइनेंशियल कंडीशन स्ट्रांग रहेगी। फ्यूचर में अगर आपको कोई बड़ा कोर्स करना है तो दोस्तों वो कोर्स भी आप इन jobs की वजह से कर पाओगे। तो दोस्तों अगर आपको रिटेल स्टोर्स के अंदर जॉब हासिल करनी है तो दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दो। तो दोस्तों इसी तरीके से थर्ड नंबर पर है कॉल सेंटर जॉब। दोस्तों कॉल सेंटर एक ऐसी जगह है जहां पर वैकेंसीज कभी भी खत्म नहीं होती। यहां पर एवरी मंथ नई नई वैकेंसी निकल के आ जाती है। अगर दोस्तों आपके अंदर अच्छी कम्युनिकेशन skills है और दोस्तों आपको फोन पर बातचीत करना पसंद है तो दोस्तों आप कॉल सेंटर के अंदर जॉब हासिल करके महीने के पंद्रह से बीस हजार रुपए की कमाई कर सकते हो। कॉल सेंटर्स के अंदर आपको सैलरी ज्यादा दी जाती है क्योंकि कॉल सेंटर्स के अंदर आपको थोड़ा अपने दिमाग का इस्तेमाल करना होता है, जहां पर थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन होता है, लेकिन यहाँ पर आपको एक अच्छी सैलरी मिलेगी जिससे आपकी फाइनेंशियल कंडीशन स्ट्रांग रहेगी और फ्यूचर में आने वाली परेशानियों से आप खुद अकेले लड़ पाओगे।
और दोस्तों कॉल सेंटर्स के अंदर भी बड़ी बड़ी पोस्ट होती है, जिससे से आपको एक्सपीरियंस मिलता जाएगा, वैसे वैसे दोस्तों आपकी पोस्ट बढ़ेगी और आपकी सैलरी भी बढ़ेगी। अगर दोस्तों आपको इंग्लिश में कम्युनिकेशन आता है तो दोस्तों आप इंटरनेशनल कॉल सेंटर्स में जॉब कर सकते हो, जहां पर दोस्तों स्टार्टिंग में ही पच्चीस हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। तो दोस्तों इसके वजह से मैं आपको हमेशा कहता रहता हूं कि दोस्तों आप अपनी skills को डेवलप करो। अगर दोस्तों आपके अंदर इंग्लिश कम्युनिकेशन अच्छी है तो दोस्तों आपको फ्यूचर में कोई भी छोटा और बड़ा जॉब मिल ही जाएगा, जहां पर दोस्तों आपको एक अच्छी खासी सैलरी मिलेगी। क्योंकि दोस्तों अगर आपकी कम्युनिकेशन अच्छी है, आपकी इंग्लिश स्पीकिंग अच्छी है, तो दोस्तों आपको फ्यूचर में बड़े बड़े jobs तो मिल ही जाएंगे। बस दोस्तों आपको अपने skills को डेवलप करना है। इन jobs को आप फुल टाइम भी कर सकते हो और पार्ट टाइम भी कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरीके से और jobs के बारे में जानने के लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कई सारे वीडियोस मिलेंगे, जिनके अंदर मैंने तरह तरह के jobs एक्सप्लेन किए हैं, जिन jobs को एक स्टूडेंट करके अच्छी खासी कमाई अपने पढ़ाई के साथ कमा सकता है। तो दोस्तों ये है top 3 jobs जो स्टूडेंट्स अपने कॉलेज के स्टडीज के साथ करते हैं और आप भी इन jobs को स्टार्ट कर सकते हो। और दोस्तों आपकी जो फाइनेंशियल कंडीशन है उसको स्ट्रांग बनाकर ढेर सारा पैसा कमा सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को। धन्यवाद।